नमस्कार दोस्तों, Fantasy Talent HuB YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों बहुत अच्छा आईपीएल हमारा रहा। अब यहाँ से जो अच्छे मैचेस होंगे उन सभी अच्छे मैचेस का वीडियो मैं आप लोगों के लिए कवर करूंगा। तो आप लोगों को क्या करना है, मेरे साथ में जुड़े रहना है। आज की वीडियो में हम T20BLAST के मैच को कवर करेंगे जो कि नॉर्थ और नॉर के बीच में खेला जाएगा। रात को लगभग 11 बजे के आसपास ये मैच स्टार्ट होगा। तो आप जो लोग मुझसे Telegram पर नहीं जुड़े हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों को Telegram का लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप मुझे Telegram पर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे वेन्यू के बारे में। कुछ जो छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं जो आपके ज़्यादा काम आते हैं उन पे नज़र रखिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। आप लोगों के लाइक और शेयर से दोस्तों मोटिवेशन मिलता है और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। अगर कुछ नया ऐड करना है वीडियो में तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे वेन्यू के बारे में। मैच होगा ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम में ये मैच होने वाला है। इस मैदान पर टोटल बावन मैचेस खेले गए हैं। इन बावन मैचेस में से तीस बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को जीता है। तो जो भी टीम Toss जीतेगी वो पहले बल्लेबाजी का फैसला इस मैदान पर कर सकती है। एवरेज स्कोर की अगर बात करें दोस्तों, जो एवरेज स्कोर है इस मैदान का वो लगभग एक सौ सत्तर के आसपास है। वैसे देखा जाए स्कोरिंग पैटर्न पर अगर आप आओगे तो एक सौ नब्बे से ऊपर का जो स्कोर है वो इस मैदान पर सबसे ज़्यादा बार बना है। मतलब यहाँ पर आपको एक अच्छा स्कोर देखने मिल सकता है। जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी उसका स्कोर लगभग एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे तक भी जा सकता है। तो इसीलिए Toss जीतने वाली टीम पहले बल्लेबाजी का फैसला इस मैदान पर कर सकती है। अब यहाँ पे जो इस सीजन में लास्ट मैच खेला गया था उसके बारे में अगर हम चर्चा करें तो जो वॉर ने इस मैदान पर एक सौ चौंसठ का स्कोर किया। नॉटिंघम ने बड़ी आसानी से चेस किया, एक सौ अड़सठ रन किया और छह विकेट अपने गंवा दिए थे। दोनों पारियों में मिला के लगभग पंद्रह विकेट हमने देखे। यहाँ पे स्कोर करने वाला प्लेयर कौन सा था? कॉलिन मुनरो, जो कि नंबर चार पर बैटिंग करने आए थे और छियासठ रनों का स्कोर किया। एक खास बात मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों, हम कभी भी तुक्के नहीं लगाते हैं तो इसीलिए थोड़ा फोकस करिएगा। दूसरी पारी में जॉय क्लर्क ने स्कोर किया, बावन का स्कोर किया था। अब पावर प्ले में क्या हुआ था जरा देखिएगा। पहली पारी में पावर प्ले में तीन विकेट गए, दूसरी पारी में पावर प्ले में हमने दो विकेट देखे। अब जो भी प्लेयर आपको पावर प्ले में गेंदबाजी करके देगा वो आपको ज़्यादा विकेट निकाल कर दे सकता है। इसकी जो फाइनल अपडेट है वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कराऊंगा। तो अगर आप लोग Telegram पर नहीं हो तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। साथ ही आप सर्च कर सकते हो F T H eight double seven लिख के, ये लिखकर भी आप मुझे Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर मैं आपको बता दूंगा कि कौन से गेंदबाज हैं जो आपको पावर प्ले और डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करके दे सकते हैं। अब यहाँ पे विकेट निकालने वाले गेंदबाजों में जो तेरह विकेट निकाले थे वो गए थे फास्ट बॉलर्स के खाते में। दो विकेट हैं जो स्पिनर्स को मिले थे इस सीजन में। लेकिन अगर हम बात करें दो हज़ार इक्कीस की, मतलब पिछले साल क्या हुआ था, स्पिनर्स को विकेट मिले थे इस मैदान पर, ऐसा नहीं है कि स्पिनर्स के खाते में विकेट नहीं है। आप यहाँ पे देखेंगे सात विकेट है तो यहाँ पे नौ विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं और जो फास्ट बॉलर्स हैं उन्होंने यहाँ पे 11 विकेट थे तो यहाँ पे पाँच विकेट है। अब एक फोकस करने वाली बात क्या है, भले स्कोर बड़ा देखने मिल रहा है, 170 180 का स्कोर देखने मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप विकेट देखें तो यहाँ पे 19 विकेट थे, ऊपर मैंने आपको 15 विकेट दिखाए थे, यहाँ पे आप 14 विकेट देख सकते हो, मतलब आपको प्रॉपर विकेट्स देखने मिल जाएंगे। इस वाले मैच में भी स्कोर करने वाला जो प्लेयर था नंबर तीन का बल्लेबाज था टी प्रेस्ट ने चवालीस रनों का स्कोर किया था, तो दूसरी तरफ से जॉय क्लर्क ने यहां पर भी बयालीस रनों का स्कोर किया। तो जॉय क्लर्क लास्ट जो दो मैच उन्होंने इस मैदान पे खेले हैं उन दोनों में उन्होंने अच्छी बैटिंग की है। अब यहाँ पे फिर से आपको नंबर तीन का बल्लेबाज देखेगा बेन डकेट, जिसने चौहत्तर रनों का स्कोर किया और पावर प्ले में यहाँ पर आपको दो विकेट नजर आएंगे, मतलब पावर प्ले में कम से कम एक से लेकर दो विकेट तक आप मान के चल सकते हो। इसीलिए आपको यहाँ पे जो स्कोर करने वाले प्लेयर हैं वो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज नहीं दिख रहे हैं। नॉर्मली आप देखोगे नंबर तीन नंबर चार का बैट्समैन यहाँ पर अच्छा कर रहा है क्योंकि पावर प्ले में जो विकेट है वो जल्दी चले जाते हैं। अब अगर ऐसा हो कि जो ओपन करने आया था वो खड़ा रह जाए और उसके दूसरी तरफ के प्लेयर आउट होते चले जाए, वो एक अलग कंडीशन है। नहीं तो नॉर्मली आपको नंबर तीन और नंबर चार का बल्लेबाज अच्छा स्कोर करके इस मैदान पर दे सकता है। तो अगर आपको जीएल में फोकस करना है तो आप नंबर तीन नंबर चार पे करें, टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों को आप ड्रॉप करके भी चल सकते हो जीएल के अंदर। अब जब लास्ट टाइम ये दोनों टीमें आमने सामने हुई तो क्या हुआ था, नॉटिंघम ने 214 रनों का स्कोर किया और नॉर ने 200 रन किए, मतलब इतना क्लोज चली गई थी, हालांकि विन नहीं कर पाए। अब यहाँ पे जॉय क्लर्क ने 136 का स्कोर किया था इस टीम के खिलाफ। जैक बॉल के तीन विकेट थे और ल्यूक फ्लेचर ने दो विकेट निकाले थे। तो दूसरी तरफ जॉश कॉप जिन्होंने 62 का स्कोर किया, रॉब क्यॉफ ने 45 का स्कोर किया और ग्रैम वाइट के दो विकेट थे, वैन पार्नेल ने भी दो विकेट निकाले थे। अब यहां से हम दोनों टीमों के बारे में बात करेंगे। पहले हम बात करते हैं नॉटिंघमशायर की। तो यहाँ पे ग्राउंड रिकॉर्ड क्या कहता है कि जो एलेक्स हेल्स हैं उन्होंने इस मैदान के ऊपर 55 पारियां खेली हैं और इन 55 पारियों में उन्होंने 34 के एवरेज को मेंटेन किया है और 13 बार उन्होंने 50 से ऊपर का स्कोर किया है। जॉय क्लर्क ने 22 पारियों में दो सौ चौहत्तर रन, सॉरी, पाँच सौ चौहत्तर रन किए जिसमें 27 का एवरेज है और पांच बार वो 50 से ऊपर का स्कोर कर चुके हैं। बेन डकेट ने चार बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है, इन्होंने 31 के एवरेज को मेंटेन किया है। समित पटेल, दोस्तों समित पटेल का 28 का एवरेज है, साथ में ये गेंदबाजी भी करते हैं जिसमें इन्होंने लगभग पैंसठ विकेट निकाले हुए हैं। इसके अलावा दोस्तों टॉम मोर्स है जिन्होंने टॉम मोरिस ने 612 रनों का स्कोर किया है, 25 के एवरेज को मेंटेन किया है और डैनियल क्रिश्चियन ने 32 के एवरेज को मेंटेन किया है। डैनियल क्रिश्चियन के खाते में 19 विकेट भी हैं और एस मुलाने जिन्होंने सैंतीस विकेट निकाले हैं इस मैदान के ऊपर, इनका जो हाईएस्ट है वो है चार विकेट 25 रन देकर। एम कार्टर का 23 विकेट हाईएस्ट है इस मैदान पे और लगभग सात का इकोनॉमी है इनका और तीन विकेट इनका हाईएस्ट है। ल्यूक फ्लेचर ने 36 विकेट निकाले हुए हैं। जैक बॉल दोस्तों 42 पारियों में तिरपन विकेट इनके खाते में है और लास्ट में है सी हैरिसन जिन्होंने 11 विकेट इस मैदान पर निकाले हुए हैं।
एलेक्स हेल्स लास्ट मैच में उतना बेहतर नहीं कर पाए, दो रनों का स्कोर किया था। अब अगर आप बात करोगे जो सामने टीम है नॉर, उसके खिलाफ इनके परफॉर्मेंस की, तो इन्होंने लगभग 21 के एवरेज को मेंटेन किया है और अभी तक कोई बड़ा स्कोर नहीं किया है। तो एलेक्स हेल्स को अभी की कंडीशन में मैं अपना कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाऊंगा, लेकिन नाम बड़ा है, आपके बहुत सारे ओपोनेंट का जो कप्तान है एलेक्स हेल्स आपको मिलेगा, तो अगर आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो। मैं थोड़ा सा लॉजिकली देखता हूं और मैं रिस्क लेने को भी देखता हूं, तो इसीलिए मैं छोड़ के चलूंगा। इनकी जो वीकनेस है वो ये है कि इन्हें लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर ने पिछले एक साल के अंदर दो बार आउट किया है तिरतालीस बॉलों के अंदर और 22 के एवरेज को मेंटेन करने दिया। बाकी दूसरे गेंदबाजों के खिलाफ इनका जो रिकॉर्ड है वो काफी हद तक बेहतर है। इसके बाद है अगला नाम जॉय क्लर्क का। पिछले मैच में 50 प्लस का स्कोर किया, सात पारियों में दो सौ पैंसठ कर चुके हैं और 44 के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं। एक बार 50 और एक बार 100 ये नॉर के खिलाफ अभी तक कर चुके हैं। अगर आप देखोगे इनकी कमजोरियों के बारे में तो लेफ्ट आर्म मीडियम के सामने 21 का एवरेज है और राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने इनका 23 का एवरेज है। अब आपको ये देखना होगा कि ये वो गेंदबाज सामने वाली टीम के पास में मौजूद हैं या नहीं, जिसकी हम आगे चर्चा करेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। आगे अगला नाम है दोस्तों बेन डकेट का। आपको एक ऑप्शन दूंगा, आप अगर रिस्क लेते हो तो एलेक्स हेल्स के स्थान पे बेन डकेट को टीम में रख लेना। इन्होंने पिछले मैच में 23 का स्कोर किया था, left arm medium sorry left left hand batting करते हैं, एलएचबी है ये। इसके बाद इन्होंने एक मैच खेला है अभी तक नॉर के खिलाफ जिसमें 26 रनों का स्कोर किया था। पिछले एक साल के अंदर ऑर्थोडॉक्स जो गेंदबाज है वो इन्हें छह बार आउट कर चुका है और 14 का एवरेज है, मात्र 14 का एवरेज है। तो अगर कोई ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज सामने वाली टीम के पास में है तो वो बेन डकेट को ज़्यादा परेशान कर सकता है। इसके बाद दोस्तों समित पटेल है, ये राइट हैंड बैटिंग करते हैं, साथ में ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी भी कर लेते हैं। कम से कम दो ओवर की गेंदबाजी आपको ये करते हुए दिख जाएंगे। इन्होंने छियालीस के एवरेज को मेंटेन किया है। अगर हम तीन नंबर चार नंबर के बैट्समैन से स्कोर की उम्मीद कर रहे हैं तो ऐसे में जीएल के अंदर समित पटेल आपके लिए एक अच्छी चॉइस बन सकते हैं। इन्होंने पिछले एक साल के अंदर तो दोस्तों अगर देखा जाए तो इन्हें आउट करने वाला जो गेंदबाज है वो है लेग ब्रेक गेंदबाज। राइट आर्म लेग ब्रेक गेंदबाज इन्हें ज़्यादा परेशान करता है, जिसके सामने इनका मात्र सत्रह का एवरेज है। नॉर के खिलाफ ये तीन विकेट अभी तक निकाल चुके हैं। इसके बाद टॉम मूरस हैं जिन्होंने पिछले मैच में अच्छी बैटिंग की थी। अब अगर आप कंपेयर करोगे नॉर के विकेट कीपर और यहाँ पे नॉटिंघम के विकेट कीपर्स की, तो आपको देखने मिलेगा कि जो नॉर का विकेट कीपर, एक तो उसका बैटिंग डाउन भी थोड़ा सा नीचे है और टॉम मूरस जिन्होंने पिछले मैच में बैटिंग अच्छी की है, तो अभी हम ज़्यादा फोकस टॉम मूरस पे करने वाले हैं जो कि विकेट कीपर है। चालीस रन किया है, हालांकि बीस का एवरेज है सिर्फ नॉर के खिलाफ। और अगर पिछले एक साल के अंदर अगर हम देखें इनकी जो कमजोरियां हैं उसमें ऑर्थोडॉक्स के खिलाफ ये दो बार आउट हो चुके हैं, पंद्रह का एवरेज है। लेग ब्रेक के सामने तीन बार आउट हुए, चौदह का एवरेज है और राइट आर्म मीडियम के सामने आठ बार ये आउट हुए हैं और दस का इनका एवरेज है। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है डैनियल क्रिश्चियन का, जो कि कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए हमेशा एक अच्छी चॉइस रहते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एक तो डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं, जो काम रसेल करते हैं जो चौदह ओवर के बाद जो गेंदबाजी कर लेकर आते हैं वही काम डेनियल क्रिश्चियन करते हैं और हिटिंग के लिए भी जाने जाते हैं। तो ये आपको अगर बैटिंग मिलती है तो पंद्रह बीस रन इजीली करके दे सकते हैं, साथ में डेथ ओवर्स में आपको विकेट निकाल कर दे सकते हैं। अभी इन्होंने नॉर के खिलाफ दो सौ इकतीस रनों का स्कोर किया है और टोटल चार विकेट निकाले हैं। इसके बाद स्टीवन मुलाने हैं जिन्होंने सात पारियों में छह विकेट निकाले हुए हैं अभी तक नॉर के खिलाफ। राइट आर्म मीडियम गेंदबाजी करते हैं, दोनों पारियों में तीन तीन विकेट इनके खाते में शामिल है। फिर आते हैं दोस्तों Matthew Carter, right arm off break गेंदबाज हैं, बाईस पारियों में पच्चीस विकेट पिछले एक साल के अंदर निकाल चुके हैं। नॉर के खिलाफ अभी तक मैच नहीं खेला है। सेकंड इनिंग में ज़्यादा कारगर है, नॉर्मली स्पिनर सेकंड इनिंग में बेहतर करते हैं। यहाँ पर भी आप देखोगे बारह पारियों में सोलह विकेट इन्होंने सेकंड इनिंग में निकाले हुए हैं। फिर आते हैं ल्यूक फ्लेचर पे। ल्यूक फ्लेचर पिछला मैच बहुत ज़बरदस्त गया, पांच विकेट इन्होंने निकाले थे और अगर आप इनका पिछले एक साल का परफॉर्मेंस देखोगे तो अट्ठारह पारियों में बीस विकेट इनके खाते में है, जिसमें पहली पारी में इन्होंने चौदह विकेट निकाले हुए हैं। फिर आते हैं दोस्तों जैक बॉल पे। जैक बॉल ये एक अच्छे गेंदबाज है, इनका इस्तेमाल इंटरनेशनल में भी हो चुका है। अब देखा जाए पिछले मैच में दो विकेट मिले, छह पारियों में आठ विकेट इनके खाते में है नॉर के खिलाफ और पहली पारी में पांच तो दूसरी पारी में इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। लास्ट में है कैल्विन हैरिसन, सत्रह पारी बीस विकेट इनके खाते में शामिल है और ये भी स्पेशली सेकंड इनिंग में ज़्यादा बेहतर काम कर सकते हैं आपके लिए। अब अगर हम बात करें दूसरी टीम के बारे में जो कि नॉर्थहैम्पटनशायर है। अब यहाँ पे वेन्यू रिकॉर्ड कहता है कि बेन करन और क्रिस लिन ये दोनों इस मैदान पर पहले नहीं खेल सके हैं। इसके बाद जोशुआ कॉप जो है इन्होंने पांच पारियों में एक सौ बासठ रनों का स्कोर किया है। सेफ ज़ईब ने सिर्फ एक मैच खेला है जिसमें एक रनों का स्कोर किया। रॉब ने तीन पारियों में इक्कीस का स्कोर किया है और टॉम टेलर ने दो पारियों में छियालीस रनों का स्कोर किया है। गेंदबाजी में टॉम टेलर एक विकेट निकाल चुके हैं इस मैदान के ऊपर। जॉश कॉप के खाते में तीन विकेट है और ग्रेम वाइट के खाते में ग्यारह विकेट है। और बेन सैंडरसन दोस्तों तीन पारी कोई विकेट इन्हें अभी तक इस मैदान पर नहीं मिल सका है। तो अगर आप वेन्यू रिकॉर्ड को फॉलो कर रहे हैं तो बेन सैंडरसन को आप ड्रॉप करके चल सकते हो। अब यहाँ पे जो पहला नाम है बेन करन का है, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं। पिछले मैच में इकहत्तर का स्कोर किया, उसके पहले मात्र तीन रनों पर आउट हुए थे। अभी तक नॉट के खिलाफ इन्होंने बैटिंग नहीं की है, लेकिन अगर पिछले एक से दो साल के अंदर इनका परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो छह पारियों में चौबीस का एवरेज है और लगभग दो बार पचास से ऊपर का स्कोर किया है। और ये जो दोनों पचास निकले हैं ये दोनों पचास पहले बैटिंग करते हुए आए हैं। तो अगर आप बेन करन पे फोकस कर रहे हैं तो पहले बैटिंग अगर ये करते हैं तब आप इन पे फोकस कर सकते हो। इसके बाद अगला नाम है क्रिस लिन का है। क्रिस लिन की अगर बात की जाए तो छत्तीस पारी नौ सौ चौदह रन उनतीस का एवरेज है। पिछले एक साल की बात कर रहे हैं क्योंकि नॉटिंघम के खिलाफ अभी तक कोई मैच खेला नहीं है। अब यहाँ पे इनका जो बैटिंग परफॉर्मेंस है ये भी पहली इनिंग में ज़्यादा बेहतर करते हैं। अब ऐसा नहीं कि सेकंड इनिंग में बिल्कुल बेकार है, ये दो पचास आप सेकंड इनिंग में देख सकते हो, लेकिन अगर आप ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की बात कर रहे हो तो वो पहली इनिंग में करके दे सकते हैं।
और इनको जो आउट करने वाले गेंदबाज हैं उसमें एक नाम है लेग ब्रेक गेंदबाज का, जिसके सामने 17 का एवरेज है, और ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने 10 का एवरेज ये मेंटेन करके चलते हैं। तो अगर जो नॉटिंघम की टीम है वो इस्तेमाल अगर सही तरीके से करती है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ मैथ्यू कार्टर का, तो ये परेशान कर सकते हैं बिल्कुल क्रिस लेन को। आपको ये देखना होगा कि कौन सा गेंदबाज किसे ज़्यादा परेशान कर सकता है। सभी के नाम मैंने आपको बता दिए जिससे आपको क्लियर होगा। नंबर तीन पे है जॉश कब। अब दोस्तों नंबर तीन नंबर चार का बैट्समैन मेरे लिए ज़रूरी है यहाँ पे, तो इन्हें मैं अपनी टीम में ज़रूर रखूंगा, चाहे कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाऊं या ना बनाऊं। ऑफ ब्रेक गेंदबाजी करते हैं, साथ में राइट हैंड बैटिंग है। दोनों मैचेस में गेंदबाजी की अभी तक और एक में दो विकेट भी निकाले हैं। अब बैटिंग की अगर बात करोगे तो 12 और एक रनों का स्कोर किया है मात्र। अब यहाँ से इनकी जो वीकनेस है वो है राइट आर्म मीडियम और सैंतीस की एवरेज को मेंटेन किया है इन्होंने नॉटिंघम के खिलाफ और साथ में सात विकेट भी निकाले हुए हैं। फिर आते हैं सैफ ज़ईब पे। सैफ ज़ईब दोस्तों ये भी गेंदबाजी कर लेते हैं, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, लेकिन अगर आप इनका बैटिंग परफॉर्मेंस देखेंगे पिछले एक से दो सालों में तो सिर्फ सत्रह के एवरेज को मेंटेन किया है और यहाँ पे आप देखोगे पंद्रह का एवरेज पहली पारी में है तो दूसरी में अट्ठारह का एवरेज है। ऑफ ब्रेक गेंदबाज इन्हें परेशान करता है क्योंकि ये लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं तो नॉर्मल जो एक परेशानी होती है वही आपको यहाँ पर देखने मिलेगी। बाईस का एवरेज को ये मेंटेन करके चलते हैं ऑफ ब्रेक गेंदबाज के सामने, मतलब हर बाईस रन के बाद में अपना विकेट ये गवा देते हैं। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ से रॉब के ऑफ पे, ये राइट हैंड बैटिंग करके देंगे, अड़तालीस के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं पिछले दो सालों में और चौदह के एवरेज को मेंटेन कर रहे हैं दोस्तों ये नॉटिंघम के खिलाफ। फिर यहाँ से आते हैं दोस्तों टॉम टेलर पे। टॉम टेलर ने एक रन का स्कोर किया, साथ में दोनों मैचेस में गेंदबाजी की है। अब बल्लेबाजी तो इनके आने से रही, लेकिन अगर गेंदबाजी की बात करें तो वो आपको देखने मिल जाएगी, लगभग एक से दो ओवर की गेंदबाजी करेंगे क्योंकि यहाँ पे टीम के पास में बहुत सारे गेंदबाजी के ऑप्शन हैं, तो टॉम टेलर को ज़्यादा गेंदबाजी करने का मौका नहीं मिल पाएगा। तो अभी हम इन्हें छोड़ के आगे बढ़ सकते हैं, हालांकि इन्होंने बीस पारियों में सोलह विकेट निकाले हुए हैं। फिर आते हैं दोस्तों लेविस, जो कि टीम के विकेट कीपर है। मैं आपको ऑलरेडी कंपेयर करके बता चुका हूं दोनों विकेट कीपर्स में, तो आपके लिए सामने वाली टीम के विकेट कीपर जो कि टॉम मूरस हैं वो ज़्यादा बेहतर चॉइस रहेंगे। फिर आते हैं दोस्तों ग्रेम वाइट पे, ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज हैं। मैंने आपको दिखाया था कि कौन से बल्लेबाज जो ऑर्थोडॉक्स से परेशान होते हैं वही आपको यहाँ पे ग्रेम वाइट से आउट होते हुए नजर आ सकते हैं। तो कम से कम दो बल्लेबाज ऐसे हैं जिन्हें ऑर्थोडॉक्स से दिक्कत है, तो ग्रेम वाइट को आपको जीएल की टीम में पिक करके रखना है। सात पारियों में पांच विकेट इन्होंने अभी तक निकाले हुए हैं। फिर आते हैं दोस्तों मैथ्यू केली पे। बिग बैश लीग बहुत अच्छी रही थी, इन्होंने पहली पारी में चार विकेट निकाले तो दूसरी पारी में दस विकेट इनके खाते में शामिल है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, स्पेशली अगर सेकंड इनिंग में गेंदबाजी कर रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर करने के चांसेस बन सकते हैं। बेन सैंडरसन का इस मैदान का रिकॉर्ड उतना बेहतर नहीं, इन्हें विकेट अभी तक नहीं मिल पाया। हालांकि पिछले दोनों मैचेस में दो दो विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं, इस बेसिस पे हम इन्हें टीम में ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इनका हाईएस्ट देखोगे तो दो विकेट ही इनका हाईएस्ट भी है। और लास्ट में है फ्रेडी हेलरिक, जिन्होंने तीन विकेट निकाले थे पिछले मैच में, टोटल आठ विकेट निकाल चुके हैं अभी तक अपने अंतर सॉरी टी ट्वेंटी कैरियर में, जिसमें दोनों पारियों में चार चार विकेट इनके खाते में शामिल हैं। अब दोस्तों अगर कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात करें तो जॉय क्लर्क आपके लिए बहुत एक अच्छी चॉइस रहेंगे। साथ में अगर हम बात करें क्रिस लेन की, जॉश कॉब और समित पटेल। समित पटेल को बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों के लिए मैं टीम में ऐड कर रहा हूं। अगर आपको चेंज लगता है तो मैं बिल्कुल आपको करके दे सकता हूं। अब चलिए दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को मेरा पसंद आया होगा। यहाँ पे पहले ही अगर हम देखें Real11 का कॉम्बिनेशन, तो Real11 में जो हमने टीम तैयार किया है, सबसे पहले विकेट कीपर में टॉम मूरस हैं, साथ में Joy Clark, Chris Lynn, Alex Hales और बेन करन हमारी टीम में शामिल है। यहाँ पे अगर आप चाहो तो बेन डकेट को ऐड कर सकते हो एलेक्स हेल्स के स्थान पे। फिर यहाँ पे समित पटेल, पीटर, फिर यहाँ पे सॉरी जॉश कॉब, इसके बाद है यहाँ पे डैनियल क्रिश्चियन जो कि हमारे वाइस कैप्टन है, जिसके बाद जैक बॉल, बेन सेंडरसन और मैट केली हमारी टीम में जगह बना रहे हैं। और यहाँ से अगर बात की जाए Dream11 की, तो यही कुछ कॉम्बिनेशन आपको देखने मिल जाएगा। डेढ़ क्रेडिट हमारे पास में बचा हुआ है। अगर कोई भी चेंज आपको लगता है तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। आने वाली वीडियोज़ में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।